सभी हनुमान भक्तों को मेरा राम राम। दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसे मंदिर के बारे में सुना है जहां पर पति और पत्नी एक साथ दर्शन करने के लिए नहीं जा सकते? क्या आपने किसी ऐसे मंदिर के बारे में सुना है जहां पर अगर पति पत्नी एक साथ दर्शन करने के लिए चले जाएं भूल बस भी, तो उन्हें कठोर दंड मिलता है और उनके जीवन में तलाक जैसी घटना का भी सामना करना उन्हें पड़ सकता है? मैं आपको जिस मंदिर के आज दर्शन कराने वाली, इन आस्थाओं के कारण वो मंदिर बहुत ही प्रसिद्ध है। दोस्तों, वैसे तो माता पार्वती के मंदिर में जाकर महिलाएं अपने पति के लंबी उम्र, अपना सौभाग्य मांगती हैं और माता पार्वती उन्हें उस सौभाग्य को देती भी हैं। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे माता पार्वती के मंदिर के विषय में बताने जा रही हूँ जहाँ पे सौभाग्य नहीं बल्कि अगर साथ में पति के जाएं तो वो सौभाग्य दुर्भाग्य में बदल जाता है। देवभूमि हिमाचल प्रदेश में जिला शिमला के रामपुर में समुद्र तल से ग्यारह हज़ार फुट की ऊंचाई पर दोस्तों माँ दुर्गा का एक स्वरूप विराजमान है, जो कि श्राई कोटी माता नाम से बहुत प्रसिद्ध है। मंदिर के बारे में खासियत ये है कि यहाँ दंपति एक साथ दर्शन करने नहीं जाते, अर्थात पति पत्नी को एक साथ दर्शन करना यहाँ निषेध माना जाता है। उन्हें एक साथ पूजा करना भी यहाँ पे वर्जित है। जबकि हिंदू धर्म में मान्यता है कि कोई भी पूजा बगैर पति पत्नी यानी कि बगैर जोड़े के परिपूर्ण नहीं होती, किंतु ये यहाँ पर अपवाद महसूस होता है। यहाँ पर दोनों पति पत्नी जाते तो हैं, लेकिन एक बाहर इंतज़ार करता है, एक अंदर जाता है। जब पहले वाला व्यक्ति दर्शन करके पूजन करके वापस आता है, तब बाहर खड़ा व्यक्ति अंदर जाता है और ऐसा ना करने पर जोड़े का अलग होना निश्चित है। मंदिर के पुजारी वर्ग के अनुसार इसके पीछे एक पौराणिक कारण है। दोस्तों, आप सभी लोगों ने सुना होगा कि एक बार जब गणेश जी माता पार्वती और भगवान शिव से अपने विवाह के लिए प्रस्ताव रखते हैं तो भगवान शिव उनको टालने के लिए कहते हैं कि पहले जाओ ब्रह्मांड के चक्कर लगा कर आओ सात बार, तब तुम्हारा विवाह होगा और जो पहले आएगा उसी का विवाह पहले होगा और उसे ही सर्वश्रेष्ठ माना जाएगा। कार्तिकेय जी तो चले गए ब्रह्मांड के चक्कर लगाने के लिए, लेकिन गणेश जी बुद्धिमान थे। उन्होंने माता पिता का चक्कर लगा लिया अपने मूसक पे बैठकर और कह दिया कि माता पिता के चरणों में ही ब्रह्मांड है। और शिव भगवान ने इस बात को मानकर गणेश जी को सर्वश्रेष्ठ घोषित कर दिया और उनका विवाह भी करा दिया। जब कार्तिकेय जी वापस पहुंचे तो गणपति जी का विवाह देखकर कार्तिकेय जी बहुत नाराज हो गए और उन्होंने कभी न विवाह करने का फैसला कर दिया। श्राईकोटी में आज भी द्वार पर गणपति जी महाराज अपनी पत्नी सहित विराजमान हैं। कार्तिकेय जी के विवाह न करने के प्रण से माता पार्वती बहुत नाराज हो गई। साथ में उन्होंने ये कहा कि जो भी पति पत्नी मेरे इस रूप के दर्शन करेगा इस मंदिर में आकर, उस दंपति का बिछुड़ना तय है, यानी कि उनका अलगाव हो जाएगा। इस कारण आज भी पति पत्नी एक साथ पूजा नहीं करते यहाँ पे। अगर फिर भी कोई ऐसा करता है तो माँ के श्राप के अनुसार उन्हें ताउम्र वियोग सहना पड़ता है। ये मंदिर सदियों से लोगों की आस्था का केंद्र बना हुआ है तथा मंदिर की देखरेख भीमा काली ट्रस्ट के पास है। घने जंगल के बीच इस मंदिर का रास्ता देवदार के घने वृक्षों से और अधिक रमणीय लगता है। दोस्तों, शिमला पहुंचने के बाद यहाँ वाहन और बस के द्वारा नारकंडा से और फिर मन्नू और फिर मशरू गांव के रास्ते से होकर पहुंचा जा सकता है। तो हम सब लोग श्राईकोटी माँ को नमन करेंगे। और दोस्तों, जो मान्यता जहाँ पर चलती है उस मान्यता को हमें ज़रूर मानना चाहिए। कभी भी इन मान्यताओं को हमें झूठ नहीं समझना चाहिए, क्योंकि उसका हमें दुष्परिणाम भोगना पड़ सकता है। तो अगर आप वहाँ mandir darshan करने गए हैं तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि जो मैंने आपको बताया है उसका अनुभव आपने वहाँ किया है, वहाँ का नियम क्या ऐसा ही है, क्योंकि मैं कभी दर्शन करने नहीं गई। हाँ, लेकिन जाऊँगी तो जो नियम है उसे ज़रूर अपनाऊँगी। तो आज के लिए बस इतना ही। और मैं बाबा से प्रार्थना करती हूँ कि बाबा मेरे सभी भक्तों पर अपनी कृपा दृष्टि ऐसे ही बना के रखना बाबा मेरे, और सभी भक्तों की झोली भरे रखिए, सभी के भंडार भरे रखिए, सभी खूब खुश रहें और सबके बच्चे खूब तरक्की करें। इसी शुभकामना के साथ जय श्री राम, जय बाबा की और हर हर महादेव दोस्तों।